हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बहुत एच्छे सहोंगे तो आज मैं आप लोगे लिए बहुत ही ज़्यादा स्वादिश्ट चाशनी वाले मालपुए की रेसिपी लेकर आई हूँ कोई भी फेस्टिबल हो होली हो दिवाली तीज आप किसी पे भी इस मालपुए को बना कर खा सकते हैं और जब भी आपका दिल करे कुछ मीठा खाने का बहुत ही मज़ेदार ये मालपुए बनकर तयार होते हैं और इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है ये जो को तोड़ कर दिखाती हूं ये देखिए ये कितना जादा सौफ्ट बना है अंदर तक चाशनी अच्छे से एब्सॉब हो गई है देखकर ये अंदाजा लगा सकते हैं आपकी मालपुए हमारा जो है ना उपर से क्रिस्पी और अंदर से कितना जादा जूसी बनकर तयार थोड़ी सी भी पसंद आये यूसफूल लगे तो प्लीज इसे जादा जादा शेयर करिएगा लाइक कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलेगा तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं मालपुए बनाने के लिए मैंने यहापे एक कटोरी गेहू का आटा लिया है आप इसकी जगा पे मैदा भी ले सकते हैं आधी कटोरी के करीब मैंने लिया है सूजी ये बारीक वाली सूजी है अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसे बारीक पीस लें स्वीटनेस के लिए एक चमच के करीब हम डालेंगे पीसी माल पुवा में सौफ का पाउडर आप जरूर डालें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और दो चुटकी के करीब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा यानि की मीठा सोडा तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद यहां पर मैंने लिया है एक ग्लास के करीब दूद यह नौर्बल टेंप्रेचर का दूद है दूद गर्म करने के बाद जब ठंडा हो जाता है यह वही वाला दूद है तो थोड़ा थोड़ा करके हम दूद डालेंगे और इसका पतला सा बैटर बना कर तयार करेंगे फ्रेंड्स केले के माल पूआ की रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं मैं रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी चमत से यह अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रहा है तो एक विसकर की सहायता से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहें तो हाथ से भी इसे मिक्स कर सकते हैं तो थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम इसका पतला बैटर इस तरीके से बना कर तयार कर लेंगे आप ये देख सकते हैं मैंने थोड़ा थोड़ा करके एक गलास भर के दूद इसमें डाल दिया है छोटा वाला जो ग्लास आता है ना उससे भरके मैंने एक ग्लास दूद डाला है और इसके साथी मैंने यहाँ पे दो बड़े चमच के करिब लिया है दूद से निकली हुई ताजी मलाई आप इसमें ताजी मलाई ही डाले बहुत ही बढ़िया क्रीमी फ्लेवर आता है दूद दूद में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है तो यह देखे इसकी कंसेस्टेंसी अब देख सकते हैं बिल्कुल इस तरीकी की हमें कंसेस्टेंसी रखनी है इसको हम 15-20 मिट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं ताकि हमाई जो सूजी है न अच्छे से फूल कर लेते हैं मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम यह जादा कर सकते हैं फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूं रोज वाटर आप इसमें डाल सकते हैं केवरा वाटर या फिर इलाइची का पाउडर जो भी आपके पास अवलेबल है आप वो डाल सकते हैं आपको देखाती हूं इस तरीके से हमारी जो चाशनी है न होनी चाहिए थोड़ी गाड़ी हो जाए और शहत की तरह छूने में चिपचिपा सा लगे आप देख सकते हैं तो बस हमारी चाशनी भी बनकर तयार हो गई है छो कर हम इस तरीके से चेक करेंगे यह देखिए यह अलग रहा है न तो बस इस तरीके की हमें चाशनी चाहिए तो चली अब हम चेक कर लेते हैं माल पुए वाला जो बैटर है 15-20 में ठो गया है और यह बैटर भी हमारा काफी अच्छे से फूल गया है तो इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो यह देखिए फ्रे गया है तो यह देखिए ना तो बनाने में असानी हो तो एक बार हमाल पूवा को मिक्स करेंगे और थोड़ा सा बैटर डाल कर चेक करेंगे कि हमारे जो बैटर है अच्छे से बना है या नहीं बना है तो आप देख सकते हैं बैटर जो हमारा बिलकुल भी चिपक नहीं रहा है अच्छे से यह हो रहा है गैस का फिलेंगा हम हमें लो टू मीडियम पे रखना सब लगाए तो बैटर हम इस तरीके से एक फ सलो में डालेंगे रूप रुक में नहीं डालना है जितना एक बार में बैटर गिर जiken जेल मलपूबा को उपर चिड़कर रिखना और इसके कलर जब इस तरीके से सुनहरा हो जाए ना तब हमें निकालना है थोड़ी देर होल्ड करके निकालेंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ओयल है वो निकल जाए एक और मैं आपको मालपुआ बना कर दिखाती हूं तो इस तरीके से हम बैटर डालेंगे आप इस को सेख लेंगे तो ये देखिए सारा मालपुआ मैंने फ्राई कर लिया है चाशनी में डालने से पहले थोड़ी सी चाशनी हमारी गर्म होनी चाहिए या फिर इस तरीके से आप लो फ्लेंपे चाशनी को रख दें और उसमें फटा-फट से हम एके करके सारे मालपुआ डाल अगर आपके पास टाइम नहीं है तो दो मिनट के लिए से हमें ढख के रख देना है ताकि चाशनी हमारे मालपुआ में अच्छे से एब्जॉब हो जाए आप बीना चाशनी वाला भी मालपुआ इस तरीके से बना सकते हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं पांच मि या बड़े सभी को मालपुआ बहुत ही जादा पसंद होते हैं तो एक पार आप मेरे तरीके से मालपुआ ज़रूर बना कर ट्राई कीजेगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आपको ये रेसेपी कैसी लगी किसी भी फेस्टिबल में आप इस मालपुआ को ब अपनी मन पसंद किसी भी ड्राई फूर्ट से से डेकोरेट कर सकते हैं ये जो मालपुआ है लुक वाइस बहुत ही जादा टैंप्टिंग लग रहा है मैं ये किन के साथ कहती हूं आप सभी के मुझ में पानी आ गया होगा मालपुआ देखकर और चाशनी वाले मालपुआ क कि अंदर तक अच्छे से एब्जॉब हो गई है येकीन मानिये फ्रेंड्स किसी को भी आप ये मालपुआ जब सर्व करेंगे न तो वह आपकी तारीफ करते नहीं ठाकेंगे आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कहां से आप ये रेसिप करना बिल्कुल भी न भूलेगा और लाइक सब्सक्राइब भी कर दीजेगा तो फिर मिलते नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक क्यार